राज्यके गुरुह मंत्री अनिल देश्मुक निक शुक्रवार की दो पेर अपने चुनाक शेत्र पहुँश कर कोविड-19 के संभंधित समस्याओं का जायजा लिया। कोरोना संक्रमन को रोकने के लिए उठाए गए कदमों का प्रत्यक्शन इरिक्शन किया गया। राजमार्क पर सुरक्शा चोक्यों परतैनात, पुलीस अधिकारी और पुलीस करमचारीों के साथ सुरक्शा के इंतजामात की जानकारी लेकर आने वाली समस्याओं के समध में पूश्टाच की इस दोरान किसानों के कुरुशी उत्पादन पर रोक्टोक ना करने की स्वास्त केंद्र पर पहुश कर उपरती स्वास्त अधिकारी तथा स्वास्त सेवा दे रहे। स्वास्त करमचारी आशा स्वयम सेविक, एबं अंगनवरी कारी करता हो शुपकाम नाय दी। साथ ही कोंडाली स्वास्त केंद्र के तहट 43 गाउ के नागरिकों के स्वास्त समधित जानकारी ली COVID-19 के तहट अने जिला, राज्य तथा वीदिश नागरिकों के आने जाने की जानकारी भी ली इस आउसर पर स्वास्त अधिकारी डॉक्टर सुनिल एर्मल, डॉक्टर अश्विनी दातिर, डॉक्टर बिलाल पठान ने सभी जानकारी दी कोंडाली के सरपंच केशे और अधुर्वे तथा उपसरपंच स्वपनिल व्यास से ग्राम पंचात कोंडाली के समस्याओ पर चर्चा की इस आउसर पर जिला स्वास्त अधिकरी डॉक्टर दीपक सेलोकर काटोल नर्खेड के स्वास्त के विशे पर जानकारी लेकर स्वास्त केंदर पर अपने स्वास्त की जाज कराय आएं मरीजर से भी मिलकर उनकी समस्या जानी साथ ही स्वास्त सेवा देने वाले कोवीड योद्धाव का मनुभल भी बढ़ाया है